राजस्थान पारा जिले ने बारिश के बारस से भड़का प्रपात में भी पानी का बहाव पाफी तेज थे यहां पिक्निक मनाने आये तीन युवक प्रपात की लेहरों की चपेट में आ गए और लेहरों के साथ बहते चले गए इसके बाद आसपास के लोगों ने एक की जान तो बचा ली लेकिन दो लोगों को लहरें लील गई रेस्क्यू टीम ने मुकेश मीडा नाम के क्यूवक का शव भी बरामत कर लिया दो दिन पहले भी यहां टिक टॉक वीडियो बनाने के दौरान एक बच्चा लहरों की चपेट में आ गया था देश भर में बारिश और बाल के बाद ऐसे कई हादसे सामने आ रहे हैं लेकिन कुछ लोग फिर भी उन हादसों से सबक नहीं ले रहे और उखनती लहरों में अपनी जान जोखें में डाल रहे हैं